प्रिय दर्शकों, नमस्कार। आज आप सभी के समक्ष एक युवक की जन्म कुंडली अध्ययन करने के लिए मैं उपस्थित हुआ हूँ। आप इनकी जन्म की डिटेल से देख ही पा रहे हैं 15 जुलाई 1985 दोपहर में एक बजकर के तीस मिनट कोलकाता, पश्चिम बंगाल का इनका जन्म है। जब आप इनकी जन्म कुंडली का निर्माण करेंगे तो आप देखेंगे इनका जो लग्न है ये है तुला लग्न और इनकी राशि बनती है वृषभ राशि। अब तुला लग्न और वृषभ राशि तत्व के आधार पर अगर आप इसे देखेंगे तो ये अलग-अलग है, लेकिन अच्छी बात यह है कि राशि और लग्न के जो स्वामी है वो शुक्र ही बनते हैं। जब भी राशि और लग्न के स्वामी मित्र हो या कोई एक ही ग्रह हो तो ऐसे में जीवन में सफलता अच्छी मिलती है या फिर ये जीवन में तरक्की के लिए अच्छा रहता है, मन एकाग्रचित रहता है, किस दिशा में आगे बढ़ना है ये पता होता है। यहाँ पर अगर आप एक और बात नोटिस करें तो इनके लग्न के जो नक्षत्र के स्वामी है वो गुरु है, चंद्रमा के जो नक्षत्र के स्वामी है वो यहाँ पर मंगल है। तो गुरु और मंगल में भी यहाँ पर मैत्री अच्छी देखने को मिलती है, मित्रता देखने को मिलती है। ये एक कारण भी बनता है जो जीवन में सफलता के लिए अच्छा होता है, तरक्की के लिए अच्छा होता है। यहीं पर अगर आप देखेंगे तो इनके जो चंद्रमा की जैसे मैं बात कर रहा था, ये चंद्रमा इनके वृषभ राशि में बैठे हैं और मृगशिरा नक्षत्र जो मंगल का है उसमें बैठे हैं। मृगशिरा नक्षत्र में जन्म होने पर प्रायः मंगल के प्रभाव में आ जाने के कारण व्यक्ति के अंदर उत्साह और जोश अच्छी मात्रा में होता है। हालाँकि क्रोध जल्दी आ जाता है, शीघ्र ही क्रोधित भी ऐसा व्यक्ति हो जाता है और सत्यवक्ता या मुंह पर बोलने वाले स्वभाव का बन जाता है। वैसे एक बात अच्छी है यहाँ पर, इनका तुला लग्न होने से ये परिस्थिति को बैलेंस कर लेंगे, यानी अपनी बातों से सामने वाले को कैसे प्रभावित करना है, किस समय पर क्या बात बोलनी है, ये तुला लग्न वालों में अच्छा देखने को मिलता है। तो जो इस चंद्रमा के प्रभाव से कुछ नकारात्मकता आ भी रही थी कि गुस्से में कुछ बोल देंगे, तो वो ये तुला लग्न होने के कारण ये बैलेंस बना लेंगे, क्योंकि तुला लग्न का सबसे अच्छा गुण ही यही है कि वो हर परिस्थिति में अपने आप को बैलेंस कर लेता है और यही गुण इनको जीवन में सफलता के शिखर तक ले जाता है। फिर आप अगर इस नक्षत्र में देखेंगे तो इस नक्षत्र में जन्म होने पर प्रायः देखने को मिला कि बाल्यावस्था में ऐसा व्यक्ति रोगी होता है। अब संभव भी है ये बात, क्योंकि देखिए बचपन में अगर आप देखेंगे तो इनको मंगल की दशा चली है, उसके बाद इनको राहु की महादशा चली है, तो मंगल और राहु दोनों ही यहाँ पर कहीं ना कहीं स्वास्थ्य में पीड़ा या बचपन में कुछ न कुछ रोग चलता रहे, ये बात तो उत्पन्न कर ही देते हैं। चंद्रमा के प्रभाव से शीतजन्य रोगों का प्रभाव बढ़ता है। तो ये नक्षत्र की जो बात है यहाँ पर कि बाल्य अवस्था में ऐसा व्यक्ति रोगी होगा, तो वो इनकी राशि में जो तत्व आदि आ रहे हैं उसके अनुसार भी देखने को मिल ही रहा है।
इसके पश्चात अगर हम इस नक्षत्र में देखें तो ये प्रायः देखने को मिला कि ऐसा व्यक्ति अपने घर परिवार वालों को विशेष स्नेह करता है, विशेष प्रेम करता है, लेकिन विडंबना इस तरह की होती है कि कहीं ना कहीं घर परिवार वालों से जो स्नेह या प्यार ऐसे व्यक्ति को मिलना चाहिए, जो सहयोग ऐसे व्यक्ति को मिलना चाहिए, वो नहीं मिल पाता है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो वैसे तो मंगल भाग्य भाव में अच्छे बैठे हैं, लेकिन प्रायः केतु शनि के साथ में होने से एक बात देखने को मिली कि ऐसे व्यक्ति को जीवन काल में अपने घर परिवार वालों का जो सहयोग चाहिए होता है वो नहीं मिल पाता है। यहाँ पर ऐसा व्यक्ति अपने घर परिवार वालों से विशेष प्रेम करे, विशेष स्नेह करे, ये भी देखने को मिले, लेकिन प्रायः यहाँ पर यह बात तो तय हो जाती है कि व्यक्ति को जीवन काल में अपने घर परिवार वालों का स्नेह नहीं मिल पाता है। इसके पश्चात इस नक्षत्र में देखने को मिलता है कि ऐसा व्यक्ति सलाहकार होता है, ज्ञानवान और बुद्धिमान होता है, अपने कार्य को बहुत अच्छी तरह से करना जानता है। विशेषकर ऐसा व्यक्ति वाणी से जुड़े कोई भी काम कर सकता है, व्यापार में तो खैर सफलता प्राप्त कर ही लेता है, लेकिन अगर वाणी से जुड़ा कोई भी कार्य करे तो जीवन में अधिक सफल होता देखा गया है। अब वैसे तो देखिए कोई व्यक्ति व्यापार करे या कोई चीज़ सलाह सलाहकार किसी क्षेत्र में हो तो प्रायः वहां पर ऐसे व्यक्ति को अपनी वाणी का ही उपयोग करना पड़ता हो, ये बात संभव भी है। और वैसे तो वाणी का प्रयोग हर क्षेत्र में करना ही पड़ता है। यहाँ पर इनके दशम भाव में बुध भी है तो इनकी वाणी से ये कार्य करे, व्यापार में फिर अगर ये भोजन से जुड़ा या कुछ भी कार्य करते भी हो तो वाणी का उपयोग तो करेंगे ही, तो चिंता की बात नहीं, वो सफलता देने वाला ही सिद्ध होगा। यहाँ पर ये प्रायः देखने को मिला इस मृगशिरा नक्षत्र में जन्म होने पर जीवन के 32 वर्ष के बाद जाकर के अच्छा परिणाम मिलता देखा गया है। अब ये मृगशिरा नक्षत्र का प्रभाव जरूर है कि 32 के बाद व्यक्ति को जीवन में सफलता मिले, स्थिरता मिले, तरक्की मिले, लेकिन यही सब बात इनके लग्न से भी आती है कि इनके बुध भाग्येश बनते हैं। और मैं आपको बता चुका हूं कि भाग्य भाव का स्वामी जब बुध बनता है तो जीवन के 32वें वर्ष में जाकर के भाग्य का साथ मिलता है। शनि भी लग्न में हो तो मैं आपको बता चुका हूं कि 32 वर्ष 36 वर्ष यहां पर व्यक्ति को अच्छी सफलता मिलती है, क्योंकि यहां पर कहीं ना कहीं जो ग्रह अवस्था है वो इनके पूरी तरह से इनकी जो नक्षत्र की स्थिति है उसको साथ लेकर के चल रहे हैं, जिसके कारण उसका प्रभाव जीवन में बढ़ रहा है। तो इसीलिए यहाँ पर अगर देखा जाए तो नक्षत्र की अहमियत तो वैसे रहती है, लेकिन इनके जीवन में बढ़ रही है। बाकी अन्य ग्रह अवस्था के अनुसार क्या प्रभाव निकल के आता है, आइए हम एक एक करके ग्रह स्थिति में देखते हैं। सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो इनकी जन्म कुंडली में लग्न में ही केतु और शनि दोनों साथ में बैठे हैं। अब कुछ लोग इसे नकारात्मक लेंगे, कुछ इसे सकारात्मक लेंगे, इसके दोनों ही पक्ष आपको देखने को मिल जाएंगे। इस प्रकार से कि यहाँ पर देखिए शनि सबसे कारक या योग कारक ग्रह बनता है तुला लग्न की कुंडली में, और लग्न में ही वक्री होकर के शश योग का बनाना, शुक्र से तात्कालिक मित्रता न होने के कारण वक्री होना भी बहुत अच्छा है। तो इसके लिए ये प्रभाव देखने को मिलेगा कि शनि का यहाँ पर वक्री होना बहुत शुभ परिणाम देकर के जाएगा। यहाँ पर यह शनि भूमि, भवन, वाहन से जुड़े सभी सुखों को देने का काम करेंगे, बल्कि एक से अधिक मात्रा में देने का काम करेंगे।
केतु के साथ है तो चिंता की बात नहीं, क्योंकि केतु किसी उच्च राशि में बैठे ग्रह के साथ या स्व राशि में बैठे ग्रह के साथ अगर बैठा हो तो वो उस ग्रह के बल को पांच गुना अधिक बढ़ा देता है। तो यहाँ पर शनि के बल को केतु बढ़ाने का ही कार्य करेगा। अब यहाँ पर आप एक बात देखिए कि ये सब अच्छा प्रभाव है कि चलिए शनि सब भौतिक सुख सुविधा देगा, लेकिन शनि का एक कार्य है और वो है विलंब का। अब केतु के साथ है तो विलंब किस स्थिति में करवाएगा? जब ऐसा व्यक्ति स्वयं आलस्य करे। और तुला लग्न हो या वृषभ राशि हो, वृषभ लग्न हो, ये शुक्र से प्रभावित होने के कारण ऐसा व्यक्ति भोग विलास में लिप्त अधिक रहना चाहता है, जिसके कारण प्रायः ऐसा व्यक्ति ये कहा जा सकता है कि थोड़ा आलसी होता है, कार्य को टालने वाला भी होता है। अब ये शनि और केतु की युति व्यक्ति को मन ही मन अधिक चिंता उत्पन्न करने वाला बना देते, मन मन में ही अधिक विचार करने वाला बना देता है। अब देखा जाए तो यहाँ पर लग्न के स्वामी भी अष्टम भाव में है, हालांकि अपनी राशि में है तो अवयोग यहाँ पर लागू नहीं होगा। शुक्र चंद्रमा की युति होने के कारण ये भी जिस प्रकार गज केसरी योग बनता है उसी प्रकार का ये शुक्र चंद्रमा का योग होगा और ये व्यक्ति को अच्छी जीवन में भोग विलास की स्थिति और सुख सुविधा की स्थिति उत्पन्न करके देगा। तो ये बात अच्छी है। तो लग्न को इससे शुक्र शुक्र के अपनी ही राशि में होने से, चंद्रमा के साथ होने से बल अच्छा मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर केतु शनि का साथ में होना, कई बार व्यक्ति अपनी ही लापरवाही के कारण अपने कार्य बिगाड़ लेता है, तो उससे इनको चाहिए कि वो बचाव करे। केतु शनि है तो धीरे धीरे करके व्यक्ति को स्थिरता भी देते हैं और ऊंचाई तक भी ले जाते हैं, क्योंकि केतु को आप जानते हैं, केतु जो है ये किसी मंदिर पर लग रही पताका को बताता है और शनि जैसा कर्म कारक ग्रह उसके साथ जुड़ जाए तो निश्चित ही व्यक्ति अपने कार्य क्षेत्र से अपने जीवन में अच्छी क्षेत्र अपने ही क्षेत्र में अच्छी ऊंचाई प्राप्त कर ले, ये बात देखने को अवश्य मिल जाती है। लेकिन आवश्यकता है कि यहाँ पर कार्य को टाले नहीं, अपनी अच्छी सोच बना करके दूसरों के लिए अच्छा सोचते हुए केतु शनि वाला व्यक्ति आगे बढ़ता है तो अधिक सफलता जीवन काल में अर्जित कर लेता है। अगर स्वार्थ का भाव थोड़ा भी अगर व्यक्ति के मन में आ जाए तो निश्चित ही उसी दिन से व्यक्ति को जीवन में अस्थिरता देखने को मिल जाएंगी, विलंब भी अधिक होगा हर कार्य में। वैसे भी लग्न में शनि हो तो अन्य का सहयोग नहीं मिलता है। लग्न का शनि यहाँ पर उच्च का अवश्य है, लेकिन आप काल पुरुष की कुंडली के अनुसार देखें तो लग्न में मेष राशि आने के कारण शनि यहाँ पर कमजोर होते हैं। वक्री होने से ठीक है, बलवान है। एक और मैंने आपको शॉर्ट वीडियो में सूत्र बताया था कि शनि जिस भी भाव में वक्री हो उससे अगले भाव की वो हानि करता है। तो शनि यहाँ लग्न में ही वक्री है तो द्वितीय भाव की ये हानि करेंगे, यानी द्वितीय भाव जो कुटुंब का होता है, विशेषकर पारिवारिक हानि करेंगे, यानी कुटुंब का है तो उनसे संबंध अच्छे ना रहे और उन्हीं से तालमेल में कमजोरी देखने को मिले, ये सब बातें बढ़ जाएंगी।
यहाँ पर फिर ये शनि का जो प्रभाव है, ये शनि यहाँ तीसरे भाव को देखते हैं तो छोटे भाई बहन या तो न हो या तो उनसे तालमेल अच्छा ना रहे या छोटे जो भी हो उनसे संबंध अच्छे ना रह पाए। शनि की दृष्टि सप्तम भाव पर पड़ती है, नीच की दृष्टि होने के कारण प्रायः जीवन साथी के बीच अच्छा तालमेल नहीं रहता। कई बार जीवन साथी का स्वभाव थोड़ा जिद्दी, चिड़चिड़ा थोड़ा कई बार अधिक देखने को मिलता है, जो कहीं ना कहीं वैवाहिक जीवन में अस्थिरता उत्पन्न करता है। दशम भाव पर शनि की दृष्टि अच्छी होती है, बुध पर भी दृष्टि है तो ध्यान यही रखना है कि अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। विशेषकर बुध पर शनि की दृष्टि हो तो प्रायः ये देखने को मिल जाता है कई बार कि ऐसे व्यक्ति को गुप्तांगों में कई बार कुछ रोग हो जाए या फिर कुछ एलर्जी इन्फेक्शन से जुड़े कुछ रोग हो जाए, या फिर ये भी देखने को मिलता है कि शनि का प्रभाव बुध पर हो तो पथरी आदि जैसे जो रोग है वो बढ़ते हुए देखे गए हैं। तो उसी का ध्यान रखना चाहिए जिससे कोई स्वास्थ्य में खराबी ना आए। बाकी शनि की दृष्टि दशम भाव पर कार्य क्षेत्र में तरक्की के लिए अच्छा रहता है। केतु लग्न में हो तो देखिए ये थोड़ा कमजोर हो जाता है, इसलिए कि व्यक्ति को अच्छे दोस्त नहीं मिलते। यानी कहने का मतलब दोस्त जो मिलते हैं कई बारी वो धन का नुकसान करवा देते हैं। वैसे तो गुरु यहाँ बैठ करके सब स्थिति अच्छी कर रहे हैं, शनि का उच्च में होना गुरु को बल प्रदान कर रहा है, गुरु का नीचत्व को भंग भी कर रहा है, लेकिन एक बात है केतु लग्न में हो तो दोस्त मित्र आदि धन हड़पने का प्रयास करते हैं, किसी न किसी कारण से अगर उनको धन दिया जाए तो वो धन फंसता हुआ देखा गया है, तो उससे बचाव करना चाहिए। और जैसा मैंने कहा कि अच्छी सोच लेकर के आगे बढ़ा जाए तो ऐसा व्यक्ति बड़ी से बड़ी सफलता अर्जित करने में सक्षम है। फिर यहाँ पर देखिए गुरु को अगर आप देखेंगे चतुर्थ भाव में नीच राशि में दिख रहे हैं, लेकिन आप जानते हैं कि काल पुरुष की कुंडली में ये उच्च राशि के होते हैं। यही गुरु नवमांश में भी उच्च राशि के हैं, तो ये यानी गुरु में जो बल है वो अच्छा है। यहाँ पर यह बात भी है कि गुरु वक्री अवस्था में है तो वक्री होने से भी ग्रह का जो नीचत्व है वो भंग हो ही जाता है, हालाँकि शुभता में कमी आ जाती है। गुरु इस कुंडली में कोई कारक ग्रह या ऐसे प्रमुख ग्रह नहीं बनते जो कोई विशेष शुभ प्रभाव प्रदान करे, लेकिन एक बात जरूर है कि चतुर्थ भाव में गुरु खराब नहीं होते, बल्कि ये इस बात की सूचना है कि ऐसे व्यक्ति ने पुनः अपने उसी कुटुंब घर परिवार में जन्म लिया है, जिसका प्रभाव ये जरूर देखने को मिलता है कि ऐसे व्यक्ति को पूर्वजों का, पितरों का, ईश्वर का अच्छा आशीर्वाद प्राप्त होता है। हर चीजों से ऐसे व्यक्ति का वो बचाव करते हैं, सुरक्षा करते हैं। तो ये बात अच्छी है। यहाँ पर अभी इनको पिछले पंद्रह वर्षों से गुरु की महादशा भी चल रही है, तो एक वर्ष की गुरु की महादशा बाकी है, तो गुरु की महादशा भी यहाँ पर कहा जाए ना तो मिला जुला परिणाम देने वाली होती है। हालाँकि राहु से अच्छी बीती होंगी ये बात तो ये स्वयं भी कहते नजर आएँगे, क्योंकि गुरु भले ही इसमें मारक ही क्यों ना बनते हो, लेकिन सबसे प्रमुख बात यह है कि गुरु एक शुभ ग्रह है और शुभ ग्रह अपनी दशा अंतरदशा में इतना खराब असर नहीं देता जितने अन्य ग्रह दे जाते हैं। इसीलिए गुरु इस कुंडली में भले ही अशुभ ग्रहों का स्वामी बनने के कारण भी यहाँ पर चतुर्थ भाव में होकर के शुभ परिणामों की वृद्धि करता है, ऐसे व्यक्ति को ज्ञानवान बनाता है, बुद्धिमान बनाता है, धार्मिक कार्यों में लगाने वाला बनाता है और सारी दिशाओं में उसकी मान सम्मान को फैलाने का ही काम करता है। तो ये गुरु का प्रभाव यहाँ अच्छा है, जीवन में स्थिरता देने का काम बल्कि ये गुरु करता है। हाँ, ये बात संभव देखने को मिली हो कि गुरु के 16 वर्ष की अगर दशा को देखें तो शुरुआती आठ की बजाय जो अंतिम आठ वर्ष रहे होंगे वो ज़्यादा अच्छा परिणाम देकर के गए होंगे। सम राशि में भी ये इस तरह का प्रभाव भी देता हुआ ग्रह देखा गया है। वैसे गुरु की दशा तो अब समाप्त होने में है, एक वर्ष की दशा है तो फिर आगे तो शनि की दशा लगेंगी, हालाँकि उस पर बात करते हैं। लेकिन गुरु की दशा यहाँ पर अब गुरु में राहु चल रहे हैं तो मैं इसमें जरूर सावधान कर दूँ कि गुरु में राहु में स्वास्थ्य का ध्यान, विशेषकर अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखा जाना चाहिए। उनके स्वास्थ्य में कोई प्रॉब्लम हो और या फिर दोनों के संबंधों में कोई खराबी हो, ये बात कई बार देखने को मिल जाती है, जिससे थोड़ा बचाव करना चाहिए। क्योंकि यहाँ पर देखिए सप्तम में राहु है और शुक्र चंद्रमा साथ में है। शुक्र चंद्रमा साथ हो तो ऐसा व्यक्ति भोगी, विलासी और ऐश्वर्य प्रिय, सौंदर्य प्रिय बन जाता है, स्वयं भी दिखने में अच्छा होता है और अपने आसपास अपने अपने स्वयं के ऊपर भी खर्च करता है, अपने आसपास भी अच्छी सजावटी और महँगी वस्तुएँ रखता है। तो ये सब गुण क्या करता है, कई बार व्यक्ति के अंदर चारित्रिक दुर्बलता भी उत्पन्न कर देता है। मैं आपको बता दूँ, मृगशिरा नक्षत्र के अगर प्रभाव में आप देखेंगे ना तो इसमें एक कमजोरी वाली बात यह भी आती है कि व्यक्ति कहीं ना कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में या फिर कहीं ना कहीं अन्य से किसी प्रकार के अफेयर आदि में फंस जाता है। तो ये स्थिति क्या करती है, कहीं ना कहीं उसे जीवन भर थोड़ा मानसिक चिंता देती रहती है। तो यहाँ पर इनके लिए भी यही बात आती है कि शुक्र चंद्रमा साथ में है, राहु सप्तम भाव में बैठे हैं, मंगल की राशि में है, तो ये उग्रता को बढ़ाते हैं। यहाँ पर देखिए राहु भाव वर्गोत्तमी हुए हैं, तो कई बार जीवन साथी के स्वभाव को ये थोड़ा सा चिड़चिड़ा जिद्दी करना काम करते हैं। और फिर ये संभव है कि अगर अपने चरित्र पर, अपने कहीं ना कहीं अपने स्वभाव पर अगर ये ध्यान ना दिए रखे तो ऐसी स्थिति में बाहर अफेयर आदि बन जाए और वो इनको परेशान करे, इनकी परेशानी का प्रमुख कारण बन जाए। ये सब बातें यहाँ पर ये ग्रह उत्पन्न करने का काम करते हैं। अभी गुरु में राहु है तो ये भी कहीं ना कहीं जीवन साथी के स्वास्थ्य को थोड़ा कमजोर कर रहा है, उस पर ध्यान देना है जिससे अच्छा प्रभाव मिल सके। और बाकी जो बात प्रमुख है, चारित्रिक रूप से स्वयं को मजबूत रखे तो ही जीवन में अधिक सफलता मिल पाएंगी। ये बात इनको अवश्य से ध्यान रखनी चाहिए। बाकी सप्तम भाव में राहु हो तो ऐसा व्यक्ति ये देखने को मिला कि थोड़ा जुगाड़ू प्रवृत्ति का होता है, किसी भी काम को किसी प्रकार से निकालने का प्रयास करता है। हालाँकि मन में चिंता, बेचैनी, मन स्थिर नहीं रह पाता है, दैनिक आय जो है वो नियमित कई बार नहीं रहती है। नौकरी करे तो फिर भी ठीक, लेकिन व्यापार में कई बार उतार चढ़ाव का जो प्रभाव है वो अधिक देखने को मिलता है। तो वैसे फिर भी कहा जाए तो राहु खराब नहीं होता, बस जीवन साथी के थोड़े स्वभाव से थोड़ा तालमेल बिठा पाने में कुछ कमजोरी का सामना करना पड़ता है। लेकिन अच्छी बात क्या है कि यहाँ पर अगर आप देखें तो जो मंगल है, मंगल यहाँ पर सप्तम भाव के स्वामी है और ये भाग्य भाव में बैठे हैं। सप्तमेश का भाग्य भाव में बैठना ये दर्शाता है कि जीवन में विवाह के बाद ही आपका भाग्योदय होगा, विवाह के बाद ही आपको शुभ परिणाम मिलते नजर आएंगे। यहीं पर अगर आप देखें तो वृषभ लग्न के वृषभ राशि के अनुसार भी देखेंगे तो शुक्र चंद्रमा का साथ में होना भी इस बात को दर्शाता है कि जीवन में पत्नी के आगमन के बाद ही जो तरक्की है वो प्राप्त होगी, जो सफलता है वो प्राप्त होगी। यहाँ पंचम भाव के स्वामी भी उच्च राशि में है, तो ये भी संभव है कि संतान होने के बाद भी जीवन में जो तरक्की है, ग्रोथ है, वो बढ़ती नजर आए। संतान होने के बाद जीवन में और तेजी से व्यक्ति तरक्की करे, ये सब बातें देखने को मिलती है। तो ये बात यहाँ पर अच्छी है। शुक्र चंद्रमा होने से भी मैं बता चुका हूँ कि अच्छा प्रभाव रहता है। ध्यान रखना है तो खान पान का, अपने स्वास्थ्य का। दोनों ही ग्रह ग्रह पाप कर्तरी दोष में थोड़े पीड़ित हो रहे हैं। हालाँकि राहु इस ओर जा रहा है, ये सूर्य केतु उस ओर जा रहे हैं, तो ये कमजोर पाप कर्तरी दोष है जिसका प्रभाव कमजोर ही होता है। लेकिन चंद्रमा भी अमावस्या के पास के है, जिसके कारण थोड़े कमजोर है, त्रयोदशी के आसपास के चंद्रमा नजर आते हैं और शुक्र चंद्रमा यहाँ साथ में है, तो वैसे सुख संसाधन में कमी नहीं करेंगे, लेकिन अधिक खर्चीला स्वभाव होने के कारण कई बार फिर धन के लिए चिंता करना पड़े, ये बातें भी देखने को मिली। वैसे देखिए, मैं आपको बता चुका हूँ कि लग्नेश जब भी छह आठ बारह में हो, मजबूत ही हो क्यों ना होते हो, लेकिन ऐसा व्यक्ति जन्म स्थान से दूर चला जाए तो ज्यादा सफल होता देखा गया है। भले थोड़ा ही दूर चला जाए तो भी ठीक रहता है, यहाँ पर अपनी ही राशि में है तो ज्यादा दूर जाने की आवश्यकता भी ना पड़े, इस तरह की बात ही बनती है। तो इसीलिए थोड़ा बाहर ऐसा व्यक्ति रहे तो अच्छी सफलता कई गुना अधिक प्राप्त कर सकता है। बाकी यहाँ शुक्र चंद्रमा भी अच्छे और सूर्य मंगल देखिए, सूर्य मंगल का सीधा प्रभाव यहाँ पर पराक्रम भाव पर पड़ता है, जो व्यक्ति को पराक्रमी बनाता है, मेहनती बनाता है। भाग्य भाव में सूर्य मंगल हो तो वैसे अच्छा होता है, लेकिन किस प्रभाव, इसमें एक बात यह आ जाती है कि ऐसे व्यक्ति को अपने दम पर भाग्य बनाना पड़ता है। विवाह बात ठीक है, भाग्योदय होगा, लेकिन ऐसे व्यक्ति को अपना भाग्य स्वयं के दम पर बनाना पड़ता है, अधिक मेहनत के बाद बनाना पड़ता है। ये बात अच्छी है कि मंगल यहाँ पर भले मारक ग्रह की श्रेणी में आते हो, लेकिन द्वितीय भाव के स्वामी होकर ग्रह अगर नवम भाव में बैठ जाए, वो भी लाभेश के साथ में बैठ जाए, तो जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होने देता है। व्यक्ति को अपने कार्य में जितना धन लगता है उतने धन की उसकी पूर्ति हो जाती है और कभी भी धन के धन को लेकर के ऐसे व्यक्ति को चिंतित नहीं होना पड़ता है। सूर्य मंगल साथ में हो तो कई बार गुप्तांगों में रोग की संभावना बढ़ जाती है। ऐसा व्यक्ति गुस्से में अधिक बोलता हो, ये बातें भी बढ़ जाती है। सत्य सत्य वक्ता या मुंह पर बोलने वाला बन जाता है, उससे थोड़ा बचाव करे तो ज़्यादा अच्छा रहता है। हालांकि नवम भाव में सूर्य मंगल हो तो ये अच्छा योग होता है, खराब नहीं होता। और सूर्य तो यहाँ पर लाभ भाव के स्वामी भी है, तो ये भी जीवन में सौभाग्यशाली बनाने का ही काम करते हैं और व्यक्ति को अपने जीवन काल में धन की प्राप्ति अच्छी मात्रा में अवश्य हो जाती है। और जो मैं बता रहा था कि यहाँ पर लापरवाही, आलस्य का गुण पराक्रम भाव पर पड़ती सूर्य मंगल की दृष्टि उस चीज को भी खत्म कर देंगी, उसका असर भी व्यक्ति को नहीं मिलेगा, व्यक्ति पराक्रमी भी होगा और मजबूती से यह कार्य भी करेगा, बिना किसी संकोच के कार्य करेगा और अच्छी तरह कार्य करेगा, जिससे बड़ी सफलता जीवन में अर्जित कर लेगा। फिर दशम भाव में बता चुका हूँ, बुध बहुत अच्छा परिणाम देते हैं। दशम भाव का बुध व्यक्ति को बड़ी सफलता दिलाने में सक्षम होता है, बड़ी ऊंचाइयों तक ले जाने का कार्य करता है। यहाँ पर गुरु जैसे शुभ ग्रह की दृष्टि यहाँ पड़ना, ये भी भाग्य इनके दशम भाव का कर्म क्षेत्र को मजबूत करते हैं। ये बात है कि बुध का प्रभाव होना तो शुरुआती जीवन में कई बार मन कंफ्यूजन में रहता है, क्या करे क्या ना करे, लेकिन गुरु का प्रभाव है, बुध अच्छे मजबूत है, किसी प्रकार से ज्ञान देना, सलाह देना, शिक्षा देना, इस तरह के कार्य में व्यक्ति जुड़ता है तो बहुत बड़ी सफलता अर्जित कर लेता है। यहाँ देखिए दशम भाव के स्वामी चंद्रमा अष्टम भाव में है लेकिन उच्च राशि में है, शुक्र चंद्रमा साथ में है। दशमेश का अष्टम में बैठना थोड़ा कमजोर होता है, लेकिन यहाँ उच्च राशि में है, लग्नेश के साथ में है, शुभ ग्रह की दृष्टि में है, इसका प्रभाव बहुत अच्छा रहेगा। ऐसा व्यक्ति फाइनेंस के सेक्टर में बड़ी सफलता अर्जित कर सकता है, यानी वित्तीय सलाहकार बन जाए, बैंकिंग आदि से जुड़ा काम हो, अकाउंटिंग से जुड़ा काम हो, सी आदि का जो व्यक्ति बनते हैं उनसे जुड़ा कोई काम करता हो, ये सब चीज़ें ऐसे व्यक्ति को बड़ी सफलता देने में सक्षम है, ऊंचाई तक ले जाने में सक्षम है। अष्टम भाव से जुड़ा कोई भी काम, मैन्युफैक्चरिंग का हो, जमीन से निकलने वाली चीज़ों का हो, वो भी ऐसे व्यक्ति को बड़ी सफलता दे करके जाती है। रत्न, नग नगीने आदि जो चीज़ें होती है, सजावटी जो चीज़ें होती है, उनसे जुड़े काम में सफलता मिलती है, खाने से जुड़े काम में सफलता मिलती है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर अच्छी है। ऐसा व्यक्ति कोई भी व्यापार के रूप में प्रारंभ करता है, कोई भी कार्य करता है, नौकरी भी करता है तो कोई परेशानी नहीं आती, क्योंकि तुला लग्न ऐसा है जिसमें नौकरी और व्यापार दोनों में ही व्यक्ति सफलता प्राप्त कर लेता है। बस स्थिर होकर के कार्य करने की आवश्यकता है, मन को स्थिर रखने की आवश्यकता है, फिर देखिए व्यक्ति निश्चित ही बड़ी सफलताओं को प्राप्त कर ही लेता है। तो यहाँ पर ओवरऑल अगर आप ग्रह अवस्था को देखेंगे तो अच्छी स्थिति में है, कोई भी ग्रह ऐसे नकारात्मक प्रभाव में नहीं आया है। शनि भी केतु साथ में है तो चिंता की बात नहीं। इसे व्यक्ति को चाहिए कि डिजिटल वॉच पहना करें, जो घड़ी आती है डिजिटल, वो अपने हथेली में पहना करें तो बहुत अच्छा परिणाम उसका भी मिलता है और व्यक्ति कहीं ना कहीं जो इसका अशुभ प्रभाव है उससे भी मुक्त होता नजर आता है। और साथ ही अगर आप इसमें देखें तो कुछ योग भी अच्छे बन रहे हैं, जैसे सूर्य मंगल जो यहाँ पर आप भाग्य भाव में देख पा रहे हैं, ये नवमांश में भी मिथुन राशि में ही है, यानी ये राशि वर्गोत्तमी है। अगर आप केतु और राहु को देखेंगे तो ये भाव वर्गोत्तमी है, गुरु भी भाव वर्गोत्तमी है। तो ग्रहों का वर्गोत्तमी होना बहुत अच्छा होता है। उसमें भी विशेष रूप से यहाँ अगर आप देखेंगे तो इनके लग्न के स्वामी जो शुक्र है ये आपको वृषभ राशि में नजर आते हैं, ये नवमांश में भी वृषभ राशि में है। तो लग्नेश का वर्गोत्तमी होना कई गुना अधिक कुंडली के बल को बढ़ा देता है। जीवन में सफलता अच्छी मिलती है, जीवन में ऐसा व्यक्ति अच्छी तरक्की और ऊंचाई को प्राप्त कर पाता है। इसीलिए ये कहा जा सकता है कि कुंडली में जो बल है वो बहुत अच्छा है। और जीवन में अब जैसे शुरुआत में मंगल की दशा चली, फिर राहु चला, तो इसमें भले थोड़ा सा इतना अच्छा प्रभाव न रहा हो, अस्थिरता थोड़ी रही हो। अभी गुरु में भी अच्छा परिणाम तो आता है लेकिन मिला जुला सा ही रहा हो, इतनी अधिक शुभता में नहीं गया हो, ये बात बनती है। लेकिन अब आगे इन्हें शनि की महादशा लगने वाली है एक वर्ष बाद 2024 में। शनि की महादशा में 19 साल की महादशा होती है। शनि की महादशा में शनि के अंतर से ही इनके लिए शुभ प्रभाव चालू हो जाएगा। वैसे तो आप ये जानते हैं कि ग्रह अपनी ही अंतरदशा में विशेष अच्छे प्रभाव नहीं देता, लेकिन इनके लिए अगर आप देखेंगे शनि प्रमुख ग्रह बनता है और प्रमुख भावों का स्वामी बनता है, यानी चतुर्थ भाव और पंचम भाव का स्वामी होकर लग्न में उच्च राशि में है, तो शनि लगते ही इनको भूमि, भवन, वाहन के जो सुख है वो प्राप्त होना प्रारंभ हो जाएंगे। विशेषकर कोई घर बनाना चाहते थे, जमीन लेना चाहते थे, उसके अच्छे योग इनके शनि की महादशा में अवश्य बन जाएंगे। आगे शनि में शुक्र में, शनि में मंगल में ये अपने घर, अपने जमीन आदि से जुड़े कार्यों को और अच्छी तरह कर पाएंगे। यानी शनि की महादशा प्रारंभ होना इनके जीवन में इनको कई गुना अधिक तरक्की भी देगा, सफलता भी देगा और ऊंचाई में ले जाने का काम करेगा। क्योंकि देखिए कारक ग्रह की दशा आ जाती है ना जब कुंडली में, तो वो कुंडली के बल को भी बढ़ा देती है, साथ में जो व्यक्ति जिस जिस तरह का कार्य कर रहा है उसके कार्य को भी बढ़ा देती है। तो यहाँ पर शनि की महादशा 2024 से जो प्रारंभ होंगी, ये प्रारंभ होते ही शुभ हो जाएंगी, लेकिन शनि में शनि का अंतर निकलने के बाद पूरी तरह से कुंडली का जो बल है वो बढ़ भी जाएगा, जीवन में स्थिरता बढ़ जाएंगी और इस शनि की महादशा में व्यक्ति पूरी तरीके से अच्छी तरह कार्य कर पाएगा। अब देखिए इनके मन में एक प्रश्न आया कि अभी सामान्यतः आना भी चाहिए, शनि में जो शुक्र की अंतर्दशा होती है ये खराब होती है, ये आप जानते भी हैं, मैंने आपको बताया भी है। इनका प्रश्न है कि शनि में शुक्र की अंतर्दशा कैसी होंगी। हालांकि अभी से आने में आठ वर्ष से अधिक का समय है, लेकिन फिर भी अगर इनके शनि में शुक्र की अंतर्दशा को आप देखते हैं तो आप किस प्रकार कहेंगे। लग्न से अगर आप देखें तो वैसे एक बात यहाँ अच्छी है कि शनि और शुक्र दोनों एक ही ग्रह की राशि में है। जब भी ग्रह एक ही ग्रह की राशि में हो तो उसका जो फल है वो अच्छा हो जाता है। तो शनि और शुक्र यहाँ पर अच्छे रहेंगे, ये बात तो है, क्योंकि देखिए शनि जो है उच्च राशि में बैठा है, शुक्र की राशि में बैठा है। जब शनि के साथ में शुक्र एक्टिव होंगे तो शुक्र अकेले एक्टिव नहीं होंगे, वो अपनी राशि को एक्टिव करेंगे जहां शनि बैठा है, यानी शुक्र का कंट्रोल रहेगा शनि के ऊपर, तो जो प्रभाव रहेंगे वो सामान्यतः अच्छे रहेंगे। सामान्यतः इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि निश्चित ही शनि में शुक्र ये तत्व विरोधी दशाएं होती है और जब भी तत्व विरोधी दशाएं चलती है तो वो जीवन में अस्थिरता को बढ़ाती है और कहीं ना कहीं थोड़ी चिंता को प्रदान करने वाली होती है। हालांकि अष्टम भाव में है तो अगर ऐसा व्यक्ति ये कोशिश करता है कि जन्म स्थान से दूर रहे या फिर मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ा कोई काम चालू कर ले, तो फिर उस दशा आदि के अंदर भी उसको कोई ऐसा अशुभ प्रभाव नहीं मिलेगा। बल्कि शनि में शुक्र की अंतर्दशा जो लग्न के कारक ग्रह है, इनकी दशा अन्य लग्नों में हो सकता है कि बड़ी परेशानी देती, तो इनको उतनी परेशानी नहीं देंगी। बाकी तो शनि की दशा तो अपने आप में अच्छी है। हाँ, ये देखिए शनि से शुक्र बारहवें भाव में आ रहे हैं तो कहीं लंबी दूरी की यात्रा, कहीं बाहर जाना, इस तरह के कार्य इस शुक्र में शनि की शनि में शुक्र की अंतर्दशा में अवश्य हो जाएंगी। हालांकि थोड़ा मतलब चिंता वाला रहेगा क्योंकि देखिए शुक्र अष्टम भाव में भी है और लग्नेश भी है, तो स्वास्थ्य का ध्यान यहाँ रखा जाना चाहिए। विशेषकर देखिए शुक्र चंद्रमा के दोनों ओर पापक ग्रह तो है ही, शनि और केतु ये कहीं ना कहीं गुप्तांगों के रोगों को ही बढ़ाने का काम करते हैं, यूरिनरी प्रॉब्लम देने का काम करते हैं, शुगर आदि जैसे रोग तो यहाँ पर आसानी से होते देखे गए हैं। ऐसे व्यक्ति को भी चाहिए कि किसी प्रकार के नशे आदि के सेवन में ना पड़े, क्योंकि देखिए चतुर्थ भाव के गुरु तब विशेष खराब हो जाते हैं, जितना शुभ प्रभाव है उतना ही नकारात्मक प्रभाव कर देते हैं जब व्यक्ति नशे आदि का सेवन करे, कोई गलत चीजों का सेवन करे, क्योंकि ऐसे व्यक्ति को जल्दी ही जो पेट से जुड़े रोग है, या फिर आप ये समझ लीजिए कि पेट में ही वो लीवर हो, किडनी हो, इनसे जुड़े जो रोग है वो जल्दी घेर लेते हैं। तो ऐसे व्यक्ति को चाहिए कि उससे बचाव करे। वजन भी ऐसे व्यक्ति का कई बार बढ़ जाता है गुरु के प्रभाव से। अगर शराब आदि का सेवन हो तो कई बार और अधिक ऐसा वजन बढ़ जाता है जो व्यक्ति कंट्रोल ना कर पाए। तो इसलिए उन सब चीज़ों से बचाव करना है जिससे गुरु का अशुभ प्रभाव न मिले, शुभ प्रभाव ही मिले। इन सब बातों का ध्यान रखते हैं तो निश्चित ही शनि की महादशा तो जीवन में सफलता देने वाली है, ऊंचाई देने वाली है, किसी प्रकार की परेशानी आगे नहीं होगी, बल्कि ऐसा व्यक्ति सभी प्रकार के सुखों को भी अर्जित कर पाएगा और शनि की पूरी महादशा में अपने कार्य से अपना नाम सम्मान सब बढ़ा भी पाएगा, क्योंकि शनि एकमात्र यहाँ ऐसे ग्रह बनते हैं जो सब कुछ देने में संभव है, सक्षम है। सब कुछ का अर्थ है सब कुछ जो चाहिए वो इस शनि की महादशा से इन्हें प्राप्त हो सकता है। बस लापरवाही से बचना है, व्यर्थ की चीज़ों से बचना है, अपने मन को केंद्रित करके रखना है और अच्छे दूसरों के लिए अच्छी सोच रखते हुए। शनि केतु का योग है ना, तो गरीब लोगों की, कुछ मजदूर वर्ग की, निम्न वर्ग की अच्छी सहायता करे, अच्छे मन से करे, स्वार्थ को त्यागे, फिर ऐसा व्यक्ति निश्चित ही अच्छी सफलता प्राप्त कर लेता है और शनि की पूरी महादशा में भी इसका जो शुभ प्रभाव है कई गुना अधिक देखने को मिल जाएगा। ऐसे व्यक्ति को चाहिए मन को स्थिर रखे, सफेद वस्तुओं का दान करते रहे। ऐसा नहीं कि कोई ये ग्रह कमजोर है लेकिन इनको बल देना आवश्यक है। तो शुक्र के लिए चांदी की चेन गले में धारण कर सकता है या प्लेटिनियम की चेन भी ऐसा व्यक्ति पहन सकता है। वैसे चांदी की चेन पहनी जाए तो आसानी से पहनी जा सकती है और साथ में सफ़ेद वस्तु का शुभ दिनों पर या फिर कोई भी मतलब जब भी ऐसा व्यक्ति चाहे, सोमवार, शुक्रवार, पूर्णिमा, अमावस्या, इन दिनों पर दान आदि करना बहुत अच्छा रहेगा। सूर्य मंगल साथ में है, नकारात्मक ऊर्जा इनकी कई बार इस प्रकार बढ़ती है कि व्यक्ति को अधिक क्रोधी गुस्सैल बना देता है, तो चांदी पहनने से वो अच्छा रहेगा। बाकी शिवजी के मंदिर ऐसे व्यक्ति को जाना चाहिए। कई बार सूर्य मंगल यहाँ पर जब भाग्य भाव में बैठे हो तो ऐसा व्यक्ति थोड़ा कुतर्की बन जाता है, यानी धर्म आदि चीजों को मानेगा जरूर लेकिन अपने हिसाब से मानेगा, या फिर उसमें भी केवल और केवल मतलब एक सामान्य ही पूजन आदि हो सकता है वही करेगा, दिखावटी चीजें नहीं करेगा, तो वो ठीक भी रहता है, लेकिन अधिक उसमें कुतर्क आदि करने से बचना चाहिए। मंदिर आदि जाना और दूसरों की सहायता करना, इन सब कार्यों से जुड़े रहना चाहिए। विशेषकर किसी मंदिर डेली जाना चाहिए जिससे अच्छा प्रभाव मिल सके। यहाँ रत्न आदि की वैसे कोई विशेष आवश्यकता नजर आती नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ शनि भी अच्छी अवस्था में है। अगर नेगेटिविटी या नकारात्मक विचार नहीं बढ़ते हो ज़्यादा तो शनि का रत्न पहन सकते हैं, या फिर रत्न नहीं तो उपरत्न जो नीली आता है वो धारण कर सकते हैं, लगभग सवा आठ रत्ती के आसपास का, वो इनके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। पन्ना पर भी विचार कर सकते हैं, लेकिन इतनी आवश्यकता नहीं क्योंकि खर्च को ही बढ़ाता देखा गया है बुध का रत्न तुला लग्न की कुंडली में, क्योंकि वो मुख्य रूप से बारहवें भाव के स्वामी होते हैं। बाहर हो अगर जन्म स्थान से तो फिर पन्ना पहन सकते हैं, अदरवाइज उसकी आवश्यकता नहीं है। बुध अपने आप में मजबूत है, बलवान है, केवल गणेश जी की पूजा या किसी मंदिर जाया करें तो उसी से इसका प्रभाव अच्छा मिल जाएगा। तो अगर देखा जाए तो ओवरऑल उनकी कुंडली में ग्रह अवस्था अच्छी है, केवल आवश्यकता है सही दिशा से आगे बढ़ने की, मन को एकाग्र करके आगे बढ़ने की, निश्चित ही शुभ प्रभाव आगे आने वाली दशाओं में और अधिक प्राप्त होने वाला है। बाकी जिन बातों का इनको ध्यान रखने को कहा है वो तो ये रखेंगे ही। आप इनके विषय में क्या बताना चाहते हैं, क्या इनके बारे में आप कहना चाहते हैं, आप सभी का स्वागत है। आप वीडियो में कमेंट करके अवश्य बताइए। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, अन्य लोगों तक शेयर कीजिए और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।